अस्सलाम वालेकुम my YouTube family, कैसे हैं आप सब। आज मैं आप सबके लिए लेकर आई हूँ परफेक्ट चिकन टिक्का की रेसिपी जो हम घर के मसालों से बनाएंगे और एक स्पेशल चटनी भी बनाना सिखाऊंगी जिसको आप स्टोर भी कर सकते हैं। तो रेसिपी को फटाफट से स्टार्ट करते हैं। चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर कर दीजिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चलिए जी स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैरिनेशन तैयार कर लेते हैं और मैरिनेशन के लिए हमें चाहिए दही। दही के अंदर बिल्कुल भी पानी नहीं होना चाहिए। अगर दही के अंदर पानी होगा तो मसाला चिकन के ऊपर से हट जाएगा। तो यहाँ पर मैंने चार टेबल स्पून दही ले ली थी, वन टेबल स्पून लाल मिर्च का पाउडर ले लिया है, वन टेबल स्पून धनिया पाउडर ले लिया है, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर ले लिया है, कश्मीरी लाल मिर्चें ले लिए हैं वन टीस्पून, ज़ीरा पाउडर ले लिया है वन टीस्पून, नमक ले लिया है हाफ टेबल स्पून, आप हस्ब जायका भी डाल सकते हैं। उसके बाद ऑरेंज फूड कलर ले लिया है हाफ टी स्पून, चाट का मसाला ले लिया है वन टेबल स्पून और गरम मसाला ले लिया है वन टीस्पून, कुटी हुई लाल मिर्चें ले ली हैं वन टेबल स्पून, अदरक लहसुन का पेस्ट लेना है भरकर एक टेबल स्पून। अब डालना है इसके अंदर हमने एक नींबू का जूस, तो यहाँ पर मैंने लेमन जूस भी डाल दिया है। उसके बाद अच्छे से मिक्स कर लूँगी सारे मसालों को। कोई भी ऐसा मसाला नहीं है जो आपके घर पर मौजूद ना हो, सारे मसाले आपके घर पर मौजूद होंगे। और कश्मीरी लाल मिर्च से मिर्चें नहीं बढ़ती हैं, ये सिर्फ कलर के लिए होती है। अच्छे से मिक्स हो गया था। मिक्स करने के बाद यहाँ पर मैंने डाल दिया है हरी मिर्चों का पेस्ट एक टेबल स्पून और दोबारा से अच्छे से मिक्स कर लूँगी। अब जाएगा इसके अंदर ऑयल, कुकिंग ऑयल जो होता है न्यूट्रल फ्लेवर का, टू टेबल स्पून मैंने इसके अंदर डाल दिया है। मिक्स कर लूँगी और मैरिनेशन बनकर बिल्कुल से रेडी हो गई है एक अच्छी सी। उसके बाद यहाँ पर मैंने लेग पीस ले लिया है चिकन टिक्के के लिए और बहुत गहरे से कट लगा लिए हैं। आप देख सकते हैं कट कितने ज़्यादा गहरे हैं। जितने ज़्यादा कट गहरे होंगे उतनी ज़्यादा जो मैरिनेशन है अंदर तक जाएगी और अच्छे से मैरिनेट होंगे। और यहाँ पर मैंने ले लिया है एक ब्रेस्ट पीस और इस पर भी अच्छे से कट लगा लिए हैं। अब डाल दिए मसाले के अंदर मैंने ये लेग पीस और अच्छे से कट्स के अंदर आपने मसाला लगाना है जिस तरीके से मैं लगा रही हूँ। अच्छे से कट्स के अंदर आपने मसाला लगाना है, कोई भी कट्स नहीं छोड़ना है। डीप कट्स इस वजह से ही बोले हैं कि अच्छे से अंदर मसाला चला जाए। और सारे टिक्कों को मैं इसी तरीके से मैरिनेट कर लूँगी। तो देखिए मसाला अच्छे से लगा लिया है, देख सकते हैं कि इतने से मसाले के अंदर चार टिक्के आराम से मैरिनेट हो गए हैं। मसाला अच्छे से लग गया है। आप इसको दो से तीन घंटे के लिए सिर्फ आपने मैरिनेट करना है, ज़्यादा मैरिनेट नहीं करना। ज़्यादा मैरिनेट क्यों नहीं करना ये मैं आपको एंड में बताऊंगी, लेकिन जब तक मैरिनेट हो रहे हैं एक बना लेते हैं मज़ेदार और तबाही सी चटनी जो मेरे घर में कही जाती है तबाही चटनी है ये। तो जिसके लिए हमें चाहिए एक ब्लेंडर और ब्लेंडर के अंदर हमने डालना है हाफ बंच पुदीने के पत्ते, बारह अदद यहाँ पर मैंने गोल मिर्चें ले ली थी। उसके बाद डाल दिए यहाँ पर लहसुन के जवे तीन अदद, ज़ीरा डाल दिया है वन टीस्पून, नमक जाएगा इसके अंदर हाफ टी स्पून, और चीनी जाएगी इसके अंदर वन टेबल स्पून। इस चटनी को अच्छे से ब्लेंड करना है हमने। इसके अंदर अभी जाएगी इमली का पल्प, जो मैंने आपको स्टार्टिंग में दिखाया था, तीन टेबल स्पून इसके अंदर इमली का पल्प जाएगा। और इसको बनाकर आप स्टोर कर कर भी रख सकते हैं वीक्स के लिए। तो अच्छे से ब्लेंड कर लेना है। और देखें यहाँ पर ये तबाही चटनी बनकर बिल्कुल से रेडी हो गई है। बहुत मज़े की लगती है, हर चीज़ के साथ आप खा सकते हैं। तो देखें तीन घंटे कंप्लीट हो गए थे और अच्छे से मैरिनेट हो गए। और यहाँ पर मेरे फादर ने सीख के ऊपर लगा दिए हैं टिक्के, क्योंकि जब भी ये काम होता है तो मेरे फादर ही बनाते हैं, चाहे वो बारबेक्यू हो या फिर इसी तरीके से कोई रेसिपी रिकॉर्ड करनी हो। तो ये देखें चारों टिक्के लगा दिए हैं सीख के ऊपर। और यहाँ पर कोयल कोयले जो है अच्छे से गर्म हो गए थे। उस कोयले पर एक अलग से आग लगी हुई है, बस वो एक ही पर लगी हुई है। आपने इसको बनाना है बिल्कुल हल्की आंच पर, मतलब कि हल्के कोयले गर्म हो, बस धुआं उठ रहा हो। तो ये देखें फादर ने कोयले हटा दिए और सिर्फ अब बिल्कुल आग ख़त्म हो गई है, सिर्फ धुआं ही उठ रहा है और गर्म है कोयले। ऑयलिंग कर दी है आपने। जब तक पकाना है जब तक कि टिक्के अच्छे से पक ना जाएँ। कच्चे टिक्के आपने नहीं उतारने हैं, वो आपको खुद पता चल जाएगा कि टिक्के अच्छे से पक गए। तो देखें यहाँ पर मज़ेदार और परफेक्ट टिक्के बनकर बिल्कुल से तैयार हैं। और कलर देखें आप माशाल्लाह से कितना अच्छा आया है। कोई भी चीज़ आपको बाहर से लाने की ज़रूरत ही नहीं है, घर के अंदर सारी चीज़ें मौजूद हैं, उससे बनाएं, बहुत मज़े का टेस्ट आता है, बिल्कुल बाज़ार जैसा टेस्ट आता है। अगर आप इसको अंगीठी पर नहीं बनाना चाहते, कोयलों पर नहीं बनाना चाहते, तो आप इसको फ्राई भी कर सकते हैं, स्टीम के अंदर भी पका सकते हैं। बाद में आप कोयले का धुआं लगा दीजिएगा। ज़्यादा मैरिनेट करने को मैंने इस वजह से मना कर रहा था क्योंकि हमने स्टार्टिंग में दही का पानी निकाल कर डाला था। अगर आप ज़्यादा मैरिनेट कर देंगे तो दही का पानी फिर से रिलीज़ हो जाएगा, इसकी वजह से क्या होगा, मसाला चिकन के ऊपर से हट जाएगा। अच्छे से प्रेजेंट कर दिया था, आप भी इसी तरीके से अच्छे से प्रेजेंट करा करें। इंशाल्लाह रेसिपी सबको पसंद आएगी। ऊपर से लेमन डाल दिया है, चिकन बिल्कुल अंदर से पक गई थी, जूसी बनी थी, टिक्के बहुत मज़े के बने थे। रेसिपी पसंद आए तो ज़रूर लाइक और कमेंट्स कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। मिलती हूँ एक न्यू रेसिपी के साथ, जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।